Hey guys, welcome और welcome back to my YouTube channel. Guys, आज के इस वीडियो में हम दो मिनट में बिना सिलाई और बिना किसी सुई धागे की मदद से पतली पतली लंबी लंबी डोरियाँ बनाएंगे। तो इस डोरी को बनाने के लिए आपको अरे पट्टी कट करने की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। बिल्कुल सीधे पट्टी से कम फैब्रिक में हम एकदम मजबूत और फिनिशिंग के साथ पतली डोरी बना लेंगे। डोरी बनाने के लिए हमें एक बात का ध्यान रखना है, आप जो कपड़ा लेंगे वो या तो कॉटन का होना चाहिए या तो ऐसा कपड़ा होना चाहिए जिसमें से धागे वागे ना निकले। अगर धागे निकलेंगे तो आपकी डोरी मजबूत नहीं बनेगी और उसमें फिनिशिंग भी नहीं आएगी। यहाँ मैंने दो अलग अलग रंग की सीधी पट्टियाँ ली है, इसमें से हम हाफ हाफ इंच की पट्टियाँ काट लेंगे। अगर आपको ज़्यादा पतली डोरी बनानी है तो आप इससे भी पतली पट्टियाँ कट कर सकते हैं। यहाँ पे मैं दो अलग अलग रंग की एक एक पट्टी लूँगी और दोनों को आपस में मिलाते हुए गांठ लगा लेंगे। ये देखिए, अब जो एक्स्ट्रा पट्टी है उसे हम काट के हटा देंगे क्योंकि हमें दोनों पट्टियाँ बराबर रखनी है। अब पट्टी की एक साइड को हम किसी को पकड़ा देंगे, या तो आप कहीं पे बांध लें या किसी दूसरे को पकड़ा दें। अब हम डोरी को बिल्कुल सीधा करेंगे। एकदम सीधा करने के बाद इसकी एक साइड से हम इस पर बल लगाना शुरू करेंगे। हमें सिर्फ एक साइड से बल लगाने हैं, दूसरी साइड से इसे बिल्कुल सीधा रखना है। जितने ज़्यादा हम इस पर बल लगाएंगे हमारे डोरी उतने ही ज़्यादा मजबूत और फिनिशिंग के साथ बनेगी। बल लगाने के बाद हम हाथों से बलों को आगे तक प्रेस करेंगे और जहाँ पे हमने गांठ लगाई है वहाँ से डोरी को पकड़ेंगे और दोनों खुले सिरों को आपस में मिलाते हुए इसे छोड़ देंगे। ये देखिए, जो खुले सिरे हैं उन्हें नहीं छोड़ेंगे, जहाँ पे गांठ लगा रखी है वहाँ से छोड़ेंगे और बल को एडजस्ट करेंगे। ये देखिए, डोरी को जब सीधा करेंगे तो सभी बल अपने आप एडजस्ट हो जाएंगे। एक बार हम डोरी को अपने हाथों से भी इस तरीके से घुमाते हुए बलों को एडजस्ट कर देंगे। डोरी की एक साइड में हमने गांठ लगा रखी है, जो खुली साइड है वहाँ पर हम लटकन लगा लेंगे। ये डोरी बनाने के लिए मैंने दो अलग अलग रंग की पट्टियाँ ली हैं। आप दोनों सेम रंग की पट्टियाँ लेकर भी डोरी बना सकते हैं। सो गाइज़, आपको डोरी बनाने का ये आइडिया कैसा लगा? अगर अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और आगे भी ऐसे आइडियाज़ देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। मैं मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।